राजस्थान के पूर्व गृहमंत्री और नेता प्रतिपक्ष Gulab Chand Kataria ने फिलहाल उदयपुर के पोस्टमार्टम गृह में जाकर परिजनों से, कन्हैया लाल के परिजनों से मुलाकात की। कटारिया साहब, कल आपने एक बहुत महत्वपूर्ण बात कही थी कि जब आपने एसपी उदयपुर से बात की तो उनको जानकारी में नहीं था।
मैं उस समय उन्होंने कहा कि मुझे अभी जानकारी मिली, जबकि मुझे जानकारी ढाई पौने तीन के बजे आसपास ही उसी एरिए से हाथीपोल से किसी का फ़ोन आ गया कि यहाँ इस तरह से इस टेलर की दुकान में घुस कर के उसका गला काट दिया है। वो मेरी पहली सूचना थी। मैंने कोशिश की एसपी से कांटेक्ट करने पर, मेरा लगभग घंटे सवा घंटे बाद हुआ। जब मैंने उनसे बात की तो उनका रिप्लाई ये था कि हाँ मुझे अभी भी जानकारी मिली। इसका मतलब एक घंटे तक अगर एसपी इस केस से अलूप था, इसका मतलब सिस्टम गड़बड़ है, कहीं न कहीं कमी है जिसके कारण से आप तक सूचना पहुंचने में। और आपकी पुलिस की जो चौकी है वो 100 मीटर दूर है। अगर 100 मीटर दूर की घटना का भी जानकारी अगर वहां तक पहुंचे और उसकी तैयारी, मैंने कहा तुरंत तैयारी करो नहीं तो सारा शहर जल जाएगा, तब जाकर के उन्होंने अपनी तैयारी शुरू की।
एसपी को जानकारी नहीं और एक केवल एक एएसआई को जिसने समझौता कराया सस्पेंड कर दिया जाता है।
देखो, ये केवल झेप मिटाने का काम है। अगर इस प्रकार की घटना इतने दिनों तक निरंतर चल रही है तो इसके लिए जिम्मेदार केवल एक थानेदार नहीं हो सकता है। और अगर थानेदार है तो इस प्रकार की घटना की आपको सूचना ही नहीं देता है तो विभाग का काम करने का तरीका ठीक नहीं है। ये ड्यूटी बनती है उस थाने के वाले की कि इस प्रकार की घटना की जानकारी अपने ऑफिसर के ध्यान में लाए, ताकि वो भी उनकी राय देकर के इसको कैसे मैनेज करें। लेकिन दोनों के बीच में गैप रही तो इसका मतलब आपका काम करने का सिस्टम फेल है। और अगर आपको जानकारी थी तो आपने इसको नज़रअंदाज किया, जिसका परिणाम हुआ।
सर, एक सबसे बड़ी चुनौती एक जुलाई की रथ यात्रा, जो जगन्नाथ यात्रा है, उसको लेकर है, आपका क्या सोच है?
देखो, क्या है कि इस सरकार की हमेशा प्रायोरिटी रही। जब रमजान का महीना आता है तो चौबीसों घंटे लाइट चलनी चाहिए, इसके लिए स्पेशल ऑर्डर निकलता है। और जब कभी हमारे त्यौहार आते हैं तो धारा 144 लागू कर दी जाती है। इसके कारण से लोगों के मन में एक आक्रोश और गुस्सा है। मैं सोचता हूँ इस घटना को भी लेकर के उन्होंने शायद यहाँ कर्फ्यू और 144 लगा करके ये मैसेज देने का प्रयास किया है कि एक तारीख को जगन्नाथ रथ यात्रा नहीं हो। जगन्नाथ रथ यात्रा होगी, आपको जो करना है सो करिए, आपको जो व्यवस्था करना है तो करिए।
एक दावत इस्लामिक नामक संगठन से दोनों आरोपियों का जुड़ने का नाम सामने आया है। आप तो खुद गृह मंत्री रहे, कभी आपके कार्यकाल में इस तरीके का दावत इस्लामिक संगठन की कोई चर्चा?
देखो, इस प्रकार की तो नहीं आई थी, लेकिन कुछ ऐसी पीएफआई जिस प्रकार की संस्था काम कर रही थी वो हमारे टाइम पर भी कोटा में काम कर रही थी, हमारे ध्यान में आया था। हमने उसको प्रोटेक्ट और उसके सब प्रकार से ध्यान रखने का प्रयास किया। तो इसमें भी ये छोटी-मोटी घटना नहीं, इस घटना के तार कहीं लंबी निकलेंगे तो उस सब तक पहुंचना राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों मिलकर प्रयत्न करे और ऐसी गैंग को नेस्त नाबूद करे, तब जाके शांति कायम हो।
बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे नेता प्रतिपक्ष Gulab Chand Kataria, जिनका मानना है कि ये पूरे प्रशासनिक, खासतौर पर पुलिस के अधिकारियों की विफलता है और 1 जुलाई की यात्रा को लेकर के उन्होंने साफ शब्दों में कहा है कि चाहे कुछ भी हो जाए लेकिन उदयपुर में रथ यात्रा, जगन्नाथ यात्रा जरूर निकलेगी। राजस्थान के सीनियर पुलिस ऑफिसर दिनेश अहमद, जिन्हें खासतौर पर उदयपुर भेजा गया है क्योंकि उदयपुर में लंबा कार्यकाल रहा है। दिनेश सर, जानना चाहूंगा हालात किस तरीके के हैं?
नहीं, अभी तो धीरे धीरे सामान्य हो रहा है और जहाँ जहाँ सेंसिटिव जगह है वहाँ पुलिस जाब्ता लगी हुई है, अधिकारी ये सब गश्त भी कर रहे हैं और लोगों को समझाने की कोशिश भी कर रहे हैं। और कल शाम को जो थोड़ी बहुत पत्थरबाजी घटना हुई थी उसके बाद कोई घटना हुई नहीं है। हम उम्मीद करते हैं शांति हो जाएगी।
जी सर, अभी पोस्टमार्टम है, उसके बाद अंतिम संस्कार, उसके दौरान भीड़ इकट्ठी ना हो, खासतौर पर धारा 144 और कर्फ्यू भी है कुछ इलाकों में, उसको लेकर के क्या आप लोगों ने?
को कोशिश कर रहे हैं कि अभी इनके कुछ परिवार वाले कुछ लोग जाना चाह रहे हैं, हम कोशिश करेंगे कम लोगों को शामिल हो, कम लोग शामिल हो और समझाएंगे। और जब पुलिस की जाब्ता भी पूरा है और सीनियर अधिकारी भी है, हम कोशिश करेंगे इसको उल्लंघन नहीं हो।
जी, क्या सर कर्फ्यू को हटाने को लेकर भी कोई रिव्यू कर रहे हैं फिलहाल?
नहीं, नहीं, अभी तो अभी just it is too premature. अभी तो कल शाम को ही तो लगाई है, अभी आज कैसे चलेगा, दिन भर कैसे चलेगा, शाम तक कैसे चलेगा, उस बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे।
सर, एक एसआईटी राजस्थान सरकार ने बनाई है, दूसरी तरफ एनआईए की टीम के आने की बात है, तो क्या कोऑर्डिनेशन हो पाएगा या आपको लगता है कि कहीं ना कहीं ये केंद्र और राज्य का टकराव का वजह भी?
नहीं, नहीं, वो मुझे नहीं लगता कि सारे एजेंसीज का पर्पज़ एक ही है, इस तरह की घटना नहीं हो और उसमें जो लोग इन्वॉल्व है उनके खिलाफ एक्शन हो। जो स्टेट और सेंटर में ऐसे जो इनकी जो दोनों की इच्छा है यही है कि इस तरह की घटना नहीं हो और पुनरावृत्ति नहीं हो और जो इन्वॉल्व है उनके खिलाफ एक्शन हो। तो दोनों एजेंसीज अपने अपने शेयर करेंगे और एक्शन लेंगे।
सर, एक दावत सर, एक दावत इस्लामिक नामक संगठन ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो दो आरोपी पकड़े गए हैं उनका इस संगठन से कोई जुड़ाव, कहीं कोई वजूद है इस तरीके?
नहीं, अभी जो अभी जो इंट्रोगेशन टीम कर रही है वो पूरा वो करेंगे, पूरा पूरा इंट्रोगेशन होने के बाद कुछ पुख्ता कुछ आ जाए उसके बाद बता सकते हैं हम।
सर, एक आखिरी सवाल, Gulab Chand Kataria नेता प्रतिपक्ष ने ये दावा किया है कि 1 जुलाई को उदयपुर में किसी भी हालत में जगन्नाथ यात्रा निकलेगी, चाहे पुलिस और प्रशासन चाहे जो करे।
तो वो अभी डिसाइड करेंगे, अभी जिस तरह से हालात बनते हैं उसके बाद ही हम बता पाएंगे। ठीक।
कैमरामैन गोविंद साहू के साथ मनीष शर्मा, ABP News, Udaipur.